तो hello friends, welcome back to another new video. तो इस वीडियो में आपको MBA CET की काउंसलिंग प्रोसेस से रिलेटेड सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो देने वाला हूँ और ये भी बताने वाला हूँ कि आपका पूरा जो एडमिशन का फ्लो है वो कैसे रहने वाला है और आने वाले टाइम में आपको कौन सी कौन सी जो स्टेप्स है वो फॉलो करनी होगी ताकि आपको एक बढ़िया सा जो MBA कॉलेज है वो मिल जाए। तो वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए ताकि आपको ये सारी जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाए। एंड अगर आप इस चैनल पर न्यू हो गाइस तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से दबा देना ताकि आपको MBA CET से रिलेटेड सारे जो अपडेट्स है वो टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए गाइस देखते हैं कि कौन से कौन से जो स्टेप्स है वो आपको देखने को मिलने वाली है MBA CET की पूरी काउंसलिंग प्रोसेस में। तो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट होती है guys application form filling process. अगर ये आप कंप्लीट नहीं करोगे तो आप MBA CET के जो एग्जामिनेशन है वो नहीं दे पाओगे। इसकी स्टेप बाय स्टेप वीडियो जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरते हैं वो आपको मेरे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। जैसी डेट्स रिलीज होगी तो आपको डिस्क्रिप्शन में स्टेप बाय स्टेप का जो वीडियो है वो देखने को मिल जाएगा। फिर एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते ही गाइस कुछ दिनों बाद आपको अपना जो एडमिट कार्ड है वो मिल जाएगा और एडमिट कार्ड आते ही गाइस आपको पता चल जाएगा कि किस तारीख को आपकी एग्जामिनेशन है और कौन सा सेंटर आपको मिला है और उसके ऑलमोस्ट 10-12 दिन बाद आपकी जो एग्जामिनेशन है वो कंडक्ट की जाती है। तो एग्जामिनेशंस के लिए गाइस बस मैं आपको यही चीज़ बोलूँगा कि जितना मुझे MBA CET का एक्सपीरियंस है, महाराष्ट्र में अगर आप MBA कर रहे हो और MBA CET से एडमिशन ले रहे हो तो ट्राई करो कि टॉप 20 के अंदर जितने भी कॉलेजेस है उनको टारगेट करो, या फिर ये ट्राई करो कि टॉप 10 के अंदर जितने कॉलेजेस है उनको ट्राई करो, क्योंकि ज़्यादा नीचे अगर आप जाओगे तो फिर आपको जो क्वालिटी है वो नहीं मिलेगी और प्लेसमेंट में भी हो सकता है प्रॉब्लम आए। आगे जाके डिटेल में मैं कॉलेजेस के ऊपर भी चीज़ें बताऊँगा, बट ट्राई करना कि अच्छे से अच्छा आपको जो स्कोर है वो मिले ताकि आपको एक बढ़िया सा जो कॉलेज है वो मिल जाए। तो एग्जामिनेशंस ख़त्म होते ही गई फिर कुछ दिनों बाद आपका जो रिजल्ट है वो लगता है, जिसमें आपको सारी जो चीज़ है वो क्लियर हो जाएगी कि आपको कितने जो परसेंटाइल है वो मिले हैं। अब परसेंटाइल मिलने के बाद गाइस आपको समझ में आएगा कि कौन से रेंज में आपको जो कॉलेज है वो मिल सकता है। ऐसा मैं एक पीडीएफ बनाऊंगा जिससे आपको समझ में आ जाएगा, वो आपको आने वाले वीडियोज़ में देखने को मिल जाएगा। तो रिजल्ट लगने के कुछ दिनों बाद गाइस फिर होती है असली प्रोसेस शुरू, जो कि होती है guys online registration and document process. अब जैसे गाइस मैंने आपको बताया कि एप्लीकेशन फॉर्म फिलिंग प्रोसेस में बेसिक इन्फॉर्मेशन एंड डॉक्यूमेंट का बस जो स्टेटस है वो बताना पड़ता है, बट जब online registration and document verification की प्रोसेस स्टार्ट होगी तो उस टाइम पे गाइस आपको डिटेल में सारी जो चीज़ है वो बतानी होती है। जैसे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन, ग्रेजुएशन की इन्फॉर्मेशन, टेंथ ट्वेल्थ सारी इन्फॉर्मेशन, साथ ही में जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं वो आपको सारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो भी अपलोड करने होते हैं, साथ ही में उनका जो वेरिफिकेशन है वो भी करना होता है। तो ये एक ही चीज़ मैं आपको बोलूँगा इस टाइम कि अगर डॉक्यूमेंट्स रेडी नहीं है तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है आपके एडमिशन के लिए वो सारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो रेडी रखो, नहीं तो फिर प्रॉब्लम आता है। जो कैटेगरी से भी स्टूडेंट होते हैं उनको भी ओपन में जो है वो जाना पड़ता है, जिसकी वजह से आपको फ़ीस भी ज़्यादा देनी होती है, साथ ही में आपका जो रैंक है वो भी डिक्रीज़ होता है। तो अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो सारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो रेडी कर लो। डॉक्यूमेंट्स के ऊपर वीडियोज़ मैंने बनाया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी। फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एफसी सेंटर में जाना पड़ता है। एफसी सेंटर क्या होता है, ये कॉलेजेस होते हैं जिनको as a FC centre allot किया जाता है, जहाँ पे जाके आपको डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने होते हैं। इसकी लिस्ट वगैरह जो है वो आने वाले वीडियोज़ में आपको दे दूंगा, तो टेंशन मत लो। फिर नेक्स्ट है guys display of provisional merit list. Online registration and verification होने के बाद कुछ दिनों बाद आपका जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है वो आता है, जिसमें आपको ये पता चलता है कि आपका ओवरऑल जो मेरिट नंबर है वो बाकी के कंपैरिजन में कितना है। साथ ही में आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको कैटेगरी वाइज मेरिट नंबर देखने को मिलेगा। टी एफ डब्ल्यू एस वगैरह के लिए अप्लाई करते हो तो उसका मेरिट नंबर देखने को मिलेगा। होम यूनिवर्सिटी मेरिट नंबर देखने को मिलेगा। अगर लेडीज़ फीमेल कैटेगरी हो तो फीमेल में हो तो फीमेल से फीमेल अगर आपका जेंडर है तो फिर आपका लेडीज़ ओपन वाला या फिर लेडीज़ कैटेगरी वाइज जो भी मेरिट नंबर, ये सारे मेरिट नंबर है वो आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है guys display of final merit list. Provisional merit list में अगर आपको कुछ भी मिस्टेक लगती है तो आप ग्रीवेंस के थ्रू जो है वो मिस्टेक को सही कर सकते हो, और उसके दो तीन दिन बाद गाइस जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो लगती है, जिसमें फिर कोई भी जो चेंज है वो नहीं होता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट फिर फाइनल मेरिट लिस्ट हो जाता है, क्योंकि इससे यहाँ पे एक्चुअली पता चलता है कि आपका इस साल जो भी मेरिट नंबर है वो क्या है और कितने स्टूडेंट्स आपके ऊपर है और कितने स्टूडेंट्स आपके नीचे है। मेरिट नंबर आते गई आपको समझ में आ जाएगा कि आपको ऑलमोस्ट कौन सा जो कॉलेज है वो लगने वाला है। वो लिस्ट मैं आपको दूंगा आने वाले समय में, जिससे आपको क्लियर कट मेरिट के टाइम ही पता चल जाएगा कि कौन से कॉलेजेस मिलने के जो चांसेस है वो रहेंगे। फिर मेरिट लिस्ट लगने के बाद गाइस जो कैटेगरी वाइज सीट मैट्रिक्स है वो आता है, जिससे आपको पता चलेगा कि कौन से कॉलेजेस में कितनी सीट्स अवेलेबल है, उस सीट्स में कितनी सीट्स कौन से कैटेगरी के लिए पहले से ही रिजर्व्ड है, सारी इन्फॉर्मेशन इससे मिलेगी। इसके ऊपर डिटेल में हम वीडियो बनाएंगे और डिस्कशन करेंगे कि कौन से कॉलेजेस में कितनी सीट्स है और कितनी प्रोबेबिलिटी है वहाँ पे आपकी एडमिशन होने की। ये जैसे ही आती है कि इस दो तीन दिन बाद आपका जो असली process cap round filling process है वो स्टार्ट हो जाएगी। इस बार गाइस तीन कैप राउंड जो है वो रहेंगे, ठीक है। तीन कैप राउंड्स में आपको अपना जो ऑप्शन फॉर्म है वो फिल करना पड़ता है। ऑप्शन फॉर्म में आपको अपने जो कॉलेजेस के नाम है वो डालने होते हैं और उनको अपना जो प्रेफरेंस है वो देना पड़ता है। वन से लेके तो जितने कॉलेजेस आप डालोगे वैसा प्रेफरेंस देना होता है। प्रेफरेंस देना बहुत इंपॉर्टेंट है एंड सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन फॉर्म होता है, क्योंकि अगर आप अच्छे ऑप्शन दोगे कॉलेजेस के तभी जाके आपको कॉलेज अच्छा जो है वो लगेगा। अब ऑप्शन फॉर्म कैसे भरना है इसके ऊपर हम डिटेल में वीडियोस तो बनाएंगे, साथ ही में मैं काउंसलिंग प्रोसेस भी लेता हूँ जिसमें मैं आपको पर्सनली जो चीज़ है वो बताऊँगा, जिनके अपडेट्स आपको आने वाले समय में जो है वो मिल जाएंगे। कैप राउंड वन का जैसे ही ऑप्शन फॉर्म फिल कर लोगे आप एंड सबमिट कर दोगे तो तीन चार दिन बाद कहीं जो अलॉटमेंट का अपडेट है वो आता है। अलॉटमेंट लेटर मतलब आपका रिजल्ट, जिसमें आपको पता चलेगा कि आपको कैप राउंड वन में कॉलेज लगा है या नहीं लगा है। अगर कॉलेज लगता है और अगर आपको वही कॉलेज चाहिए तो एडमिशन कर लेना, अगर वो कॉलेज नहीं चाहिए तो फिर सेकंड राउंड थर्ड राउंड में जो है वो आप जा सकते हो। कैसी प्रोसेस रहेगी वो हम आगे देखेंगे जब प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी, और डिटेल में बताऊंगा भी कि कैसे आपका ऑप्शन फॉर्म भरना है, कैसे बेटरमेंट के लिए वगैरह जो है वो जाना है, ठीक है। फिलहाल तो ये जान लीजिए कि ऐसी पूरी जो स्टेप्स है वो रहने वाली है एंड सबसे इंपॉर्टेंट सारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो रेडी रखना है और अपना जो प्रिपरेशन है वो बहुत ही खतरनाक तरीके से करना है, ताकि आपको जो परसेंटाइल है जो आपका रैंक है वो ऊपर जाए और जो कॉलेज है वो वन ऑफ द बेस्ट मिले, ठीक है।
तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, होप सो आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से दबा देना ताकि आपको टाइम टू टाइम सारे जो अपडेट्स है वो मिल जाए और आपसे कोई भी जो मिस्टेक हो वो ना हो, ठीक है। तो मिलते हैं गाइस ऐसी और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।